Hello and welcome to my channel Out the Doubts. So guys, आज के इस वीडियो में हम क्लास एट्थ की माइलस्टोन की इंग्लिश की बुक का चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका नाम है द माउस ट्रैप, का पार्ट वन का लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन करेंगे। चैप्टर को अच्छे से समझने के लिए वीडियो को एंड तक देखें। तो गाइस, जो चैप्टर हम पढ़ने जा रहे हैं वो एक नाटक के रूप में है, जिसके अंदर आ, हम करेक्टर्स की बात करेंगे कि कौन कौन से करेक्टर इसके आ, अंदर शामिल हैं। This is one of the most revered murder mystery written by Agatha Christie. Agatha Christie के द्वारा लिखी गई ये बहुत ही रिवर्ड क्या है, मर्डर मिस्ट्री है। It is the story of a young couple starting on their new venture as hotel owners. ये कहानी एक कपल की है, यंग कपल की, जो कि होटल ओनर्स के रूप में अपना न्यू वेंचर स्टार्ट कर रहे हैं। मतलब उन्होंने एक होटल खोला है। They are snowed in with their guest and a mysterious stranger, और वो फंस जाते हैं अपने गेस्ट्स के साथ और दूसरा किसके साथ, एक मिस्टीरियस स्ट्रेंजर के साथ, एक रहस्यमय कोई अजनबी होता है उसके साथ वो वहाँ पे फंस जाते हैं। A detective arrives to warn them of a potential murder, और जो है एक डिटेक्टिव आता है उनको वार्न करने के लिए एक संभावित मर्डर के बारे में। अब यहाँ पे अगर करेक्टर्स की बात करें तो कौन-कौन है यहाँ पे, हमारे नैरेटर हैं जो हमें बीच-बीच में नाटक के बारे में बताएंगे। दूसरा है मोली राल्स्टन, जो कि owner of the Monkswell Manor की क्या है, मालकिन है। अब यहाँ पे जो मोंक्सवेल मनोर है ये क्या है, होटल का नाम है। गिल्स राल्स्टन कौन है, मोलीज हस्बैंड, मोली के हस्बैंड हैं। मेजर मेटकाफ एक रिटायर्ड मेजर हैं। मिस्टर प्राविकिनी, पैराविकिनी क्या है, अनइनवाइटेड गेस्ट हैं, मतलब उनको इनवाइट नहीं किया गया था, वो अनइनवाइटेड हैं। सीन फर्स्ट में आ, हम देखते हैं कि जो भी हम बात कर रहे हैं, the great hall at Maxwell Monkswell Manor late afternoon. Afternoon के बाद की बात है ये, कहाँ पे, मॉन्क्सवेल मनोर होटल के अंदर। A voice on the radio, radio के ऊपर कोई वॉइस चल रही है, जैसे कि हमारे रेडियोज़ वगैरह चलते हैं, तो बहुत पुरानी बात है ये, जो नाटक है वो बहुत पुराना है। Murder took place at twenty four Culver Street in Paddington. अब यहाँ पे रेडियो के अंदर क्या आवाज़ आ रही है कि किसी का मर्डर कर दिया गया है ट्वेंटी फोर कल्वर स्ट्रीट पैडिंगटन में। The victim was Mrs Maureen Lyon, और यहाँ पे जिसका मर्डर हुआ है वो कौन है, मिसेस मयूरिन लियोन थी। The police are now looking for a man seen in the vicinity wearing a dark overcoat, slight scarf and soft felt hat. अब जो पुलिस है वो आसपास के इलाकों में ढूंढ रही है किसको, जिसने मर्डर किया है उसको, मर्डरर को ढूंढ रही है, जिसने क्या पहना है, एक डार्क ओवरकोट पहना है, लाइट स्कार्फ है उसका और सॉफ्ट फेल्ट उसकी हैट उसने पहनी हुई है।
नैरेटर यहाँ पे कहते हैं कि मोली राल्स्टन एंटर्स, जो मोली राल्स्टन है वो अंदर आती है and turns off the radio, radio को बंद कर देती है just as it warns about the icy road conditions due to heavy snow, जिसके अंदर अब किस बारे में बताया जा रहा था, रेडियो जो है वो बता रहा था द आइसी रोड कंडीशन के बारे में कि रोड के ऊपर बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ गई है और बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हो रहा है, जिस, जिससे आने जाने का रास्ता बिल्कुल बंद हो गया है। Giles Ralston enters through the front door, और जो गिल्स राल्स्टन है जो कि मोली के पति हैं वो फ्रंट डोर से आते हैं, घर में या फिर होटल में एंटर करते हैं। अब गिल्स कहते हैं Molly what are you doing, Molly तुम क्या कर रही हो। मोली कहती है चीरफुली, खुश होके कहती है वो, डूइंग ऑल द वर्क, सारा ही काम कर रही हूँ। अब गिल्स कहते हैं shall I stoke the fire, क्या मैं आग जला लूँ। You seem to be cold, तुम, मुझे लग रहा है कि तुम्हें ठंड लग रही है। Surely you haven't been out in this weather, और मुझे विश्वास है कि तुम ऐसे ठंडे मौसम में बाहर नहीं गई होगी। तो मोली कहती है I had to go down to the village for some stuff, मुझे थोड़े सामान के लिए जो है विलेज में जाना पड़ा। Did you get the chicken netting, क्या तुम चिकन नेटिंग ले आए हो। गिल्स कहता है it was it was not the right kind, ये सही प्रकार का नहीं था। गिल्स कहता है कि मैं लेने तो गया था लेकिन ये अच्छी तरह का नहीं था। What if we are snowed in tomorrow, क्या होगा अगर हम कल यहाँ पे फंस गए, मतलब ज़्यादा बर्फ़ पड़ गई है, फिर आप लगा लीजिए कि रोड वगैरह बंद हो गई, यहाँ पे हम फंस गए तो क्या होगा। तो मोली कहती है I do want everything to go well, मैं चाहती हूँ कि सब कुछ बहुत अच्छा होना चाहिए। First impressions are so impress important, क्योंकि जो फर्स्ट जो इम्प्रेशन होता है वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। अब नैरेटर यहाँ पे कहता है Giles wonders if they are prepare to open a guest house because he does not want to be swindled by the guest. तो नैरेटर कहता है गिल्स वंडर्स, गिल्स को थोड़ा आश्चर्य होता है क्या वे एक गेस्ट हाउस खोलने के लिए तैयार हैं, because he does not want to be swindled by the guest, क्योंकि वो नहीं चाहते कि गेस्ट के द्वारा उन्हें uh, जो है स्विंडल का मतलब यही होता है कि गेस्ट के द्वारा उनको जैसे कि उनकी आलोचना की जाए, क्रिटिसाइज़ किया जाए उनको कि उन्होंने अच्छा काम नहीं किया हुआ है। मोली एश्योर्स हिम, लेकिन मोली उसको विश्वास दिलाती है that all the guest seem to be respectable, सभी जो गेस्ट हैं हमारे वो रिस्पेक्टेबल हैं। The doorbell peal several times impatiently, फिर क्या होता है कि जो डोरबेल है वो बार बार बड़ी ही बेसब्री से बजती है। Giles hurriedly opens the door, और जो गिल्स हैं वो जल्दी से क्या करते हैं, दरवाजे को खोलते हैं। Mister Boyle, this this is Monkswell Manor, I presume I am Mister Boyle. अब यहाँ पे बाहर दरवाजे पे जो व्यक्ति आए हैं उनका नाम मिस्टर बॉयल है और वो कहते हैं this is Maxwell Monkswell Manor, क्या ये मॉन्क्सवेल मनोर है? आई प्रिज्यूम, मुझे लगा। I am mister Boyle, और मैं मिस्टर बॉयल हूँ।
फिर गिल्स कहता है उसको I am Giles Ralston मैं गिल्स राल्स्टन हूँ कम इन अंदर आइए एंड गेट वार्म और गर्म हो जाइए। Warm is where is your luggage आपका सामान कहाँ है? तो मिस्टर बॉयल कहते हैं Major Metcalfe is seeing to it मेरे साथ एक मेजर मेटकाफ आया है जो कि उसको देख रहा है, उसको ला रहा है। We had to share a taxi from the station और हमें स्टेशन से एक टैक्सी शेयर करनी पड़ी। Nothing was sent to meet us क्योंकि हमें लेने के लिए किसी को भी नहीं भेजा गया। अभी गिल्स कहता है कि we did not know what train you would come by कि हमें नहीं पता था कि आप किस ट्रेन से आने वाले हो और else we would have made arrangements वरना हम क्या कर देते अरेंजमेंट्स कर देते।